तो गाइज वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप एक बार प्राइस पे नज़र मार लीजिए, क्योंकि आपको प्राइस दिख रहा होगा लगभग 30% की ग्रोथ। और यहाँ पर रैंक पे भी नज़र मार लीजिए, क्योंकि हम कल 14 रैंक पे थे और आज हम 12 रैंक पे आ चुके हैं। और उम्मीद ये है भाई अगले 24 घंटे के बीच हम टॉप 10 की लिस्ट में भी आ सकते हैं, इसके 99% चांसेस हैं। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ और ये किसके कारण यहाँ पर प्राइस में इंक्रीमेंट देखने को मिला है उसके बारे में हम पूरा डिटेल से जानेंगे। साथ के साथ पहले मैं आपको ओवरऑल मार्केट का भी प्राइस दिखा देता हूं, क्योंकि यहां पर देख सकते हैं लगभग 3% की ग्रोथ हुई है ओवरऑल मार्केट में। अब आपको ये ना लगे भाई ओवरऑल मार्केट ने ग्रो किया तो इसी के कारण SHIBA INU में ग्रो देखने को मिला है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर लगे हाथ आपको मैं यहाँ पर प्राइस ग्राफ भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए लगातार प्राइस प्लस में चलता हुआ और एक हाई पीक पे चलता हुआ नजर आ रहा है। साथ के साथ ट्रेडिंग वॉल्यूम पे भी आपके दर्शन करा देता हूं, तो यहाँ पर ट्रेडिंग वॉल्यूम भी देख सकते हैं जो लगभग प्लस के ट्वेंटी, सॉरी प्लस के 200% के लगभग पहुंच गया। और साथ के साथ प्राइस भी यहाँ पर 32% पे पहुंचने वाला है। तो मतलब यहां पर प्राइस लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, उसके साथ साथ ट्रेडिंग वॉल्यूम भी लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अब इसके पीछे जानते हैं रीजन। सबसे पहला रीजन है ROBINHOOD. जी हाँ गाइस, जिसके लिए हमने बहुत सारे झमेले किए, बहुत से झंझट किए भाई ROBINHOOD लिस्ट कर दे अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर SHIBA INU को, बहुत से उसके लिए हमने यहाँ पर चेंज डॉट आई जो के ऊपर पोर्टफोलियो भी चलाए भाई यहाँ पर सिग्नेचर सिग्नेचर करो और उसके बाद ROBINHOOD लिस्ट कर देगा। बहुत से लोगों ने टैग किया लेकिन कोई असर नहीं हो ROBINHOOD पे। और फाइनली जब सभी उम्मीद छोड़ दी तब ROBINHOOD ने SHIBA INU को लिस्ट कर दिया। और अब यहाँ पर क्या चीज हुआ है, टॉप 5 गेनर की लिस्ट में जो SHIBA INU है वो ROBINHOOD की लिस्ट में नजर आया यहाँ पर। तो यही कारण है सबसे बड़ा वही इतनी ज़्यादा मात्रा में बायर्स इसको बाय करते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि ROBINHOOD प्लेटफॉर्म आप सभी भली बातें जानते हैं कितने मिलियंस ऑफ यूजर है और उसमें से कितने ज़्यादा मिलियंस ऑफ तो एक्टिव यूजर है यहाँ पर। तो ROBINHOOD का ऑफिशियली ट्विटर हैंडल पेज का ये ट्वीट भी देख लीजिए, what happen this week in crypto, new UK prime minister के बारे में इन्होंने बात किया है। साथ के साथ इन्होंने जो नए यूके के प्राइम मिनिस्टर बने उनका नाम है ऋषि सुनाक, तो उन्होंने क्या बताया भाई वो ना क्रिप्टो करेंसी के खिलाफ नहीं है, वो क्रिप्टो करेंसी के साथ है। यहाँ पर जो सबसे बड़ी पावर मिली है क्रिप्टो करेंसी को, जो सबसे बेस्ट चीज़ है। साथ के साथ इनकी वीक की रिपोर्ट देखें दिस वीक इन क्रिप्टो, तो इसके बीच में नंबर 4 पे SHIBA INU लाई करते हुए नजर आ रहे हैं प्लस के 18% के साथ। तो यहां पर देख सकते हैं टॉप 5 की लिस्ट में नंबर 4 पे SHIBA INU, यहां पर टॉप 5 गेनर की लिस्ट है ये इनकी वीक की। और इसके बीच में फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है भाई SHIBA INU यहाँ पर नजर आए हैं। और यही कारण है भाई भारी मात्रा में व्हेल अकाउंट, साथ के साथ जो यूजर्स इस वेबसाइट से जुड़े हुए हैं या इस एक्सचेंज से जुड़े हुए हैं ROBINHOOD से, वो यहाँ पर इसको खरीदते हुए नजर आए हैं। दूसरी BIG NEWS निकल के आ रही है कॉइन 98 की तरफ से। तो कॉइन 98 ने अब यहाँ पर आसान कर दिया है SHIBA INU की खरीदारी लगभग 100 प्लस फैट क्रिप्टो करेंसीज के साथ, यानी वीजा कार्ड हो गया, मास्टर कार्ड हो गया, इसके साथ अब आप SHIBA INU को परचेज कर सकते हो। अगर बात करूं कोइन 98 की, तो कोइन 98 सुपर एक ऐप है और ये वियतनाम बेस्ड एक सुपर ऐप है। Vietnam based Coin 98 super app recently announced the release of new update on the Fiat on ramp feature in collaboration। और इनकी जो कोलैबोरेशन हुई है वो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जिसका नाम है सिंप्लेक्स, जिसके बारे में मैंने 3 या 4 दिन पहले भी वीडियो बनाई थी। हमने एक और पार्टनरशिप की थी जिसमें SHIBA इनेबल को, SHIba INU को इनेबल किया गया था ताकि यूजर्स उसको बाय कर सके वीज़ा कार्ड के जरिए से या फिर मास्टर कार्ड के जरिए से, या और भी बहुत से वे हो सकते हैं। यानी इनडायरेक्टली या डायरेक्टली वे में SHIba INU से डायरेक्ट पीपल यहाँ पर जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके कारण जो SHIba INU की है वो दिन प्रतिदिन पॉपुलैरिटी इंक्रीज होती हुई नजर आ रही है। अगर यहाँ पर ऑफिशियली ट्विटर हैंडल पेज पर इनका ट्वीट देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोइन 98 सुपर ऐप, और यहाँ पर क्या लिखा है, users now purchase 170 plus crypto currencies using more than 100 plus fiat through a variety of payment option. और यहाँ पर आप इसका ब्लॉग भी रीड आउट कर सकते हो। यानी यहाँ पर SHIba INU के लिए एक वाइड रेंज सी लगातार खुलती जा रही है, जैसे ROBINHOOD हो गया, यहाँ पर ये हो गया, बिट स्टैम्प भी बहुत अच्छा काम कर रहा है, बहुत सी पार्टनरशिप कर रहा है, जिसके कारण बहुत सारे बिजनेसेस इनेबल करते हुए नजर आ रहे हैं SHIba INU का एज ए पेमेंट मेथड। अब बात करते हैं यहाँ पर वेहल अकाउंट की, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो खरीदारी हुई है लास्ट हफ्तों में वो वेहल अकाउंट सबसे ज़्यादा खरीद का हुआ नजर आ रहा है SHIba INU को। अगर मैं वेहल अकाउंट की होल्डिंग की बात करूं, क्योंकि परचेजिंग तो आपने देख ली भाई कितने ज़्यादा यहाँ पर मिलियंस में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो। अगर होल्डिंग की बात करूं वो भी 5000 इथेरियम वेहल की टॉप 5000, तो उसके बीच में नंबर 1 पे SHIba INU लाई करता हुआ नजर आ रहा है। यानी भारी मात्रा में वेहल अकाउंट SHIba INU पे विश्वास कर रहे हैं, ट्रस्ट कर रहे हैं, क्योंकि उनको पता जो उनका प्रॉफिट है आने वाले टाइम में वो बहुत ही जल्दी और बहुत ही ज़्यादा होने वाला है। यही कारण है यहाँ पर SHIba INU लगातार होल्डिंग की लिस्ट में, यानी इथेरियम वेल की होल्डिंग की लिस्ट में नंबर 1 पे बना हुआ है। यहाँ पर दूसरी तरफ बात करते हैं बर्निंग की, क्योंकि बर्निंग सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है प्राइस को इंक्रीज कराने का, टोटल सप्लाई को कम करने का। तो बर्निंग सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर बर्निंग की बात करूं सबसे पहले तो मैं आपको दिखाता हूं एक सिंगल बर्निंग के बीच में यहाँ पर कल की डेट में देखा गया लगभग 22 घंटे पहले एक सिंगल ट्रांजैक्शन के बीच में 12 मिलियन SHIba INU tokens को बर्न किया गया, यानी एक सिंगल ट्रांजैक्शन में लगभग 12 मिलियन SHIba INU tokens को बर्न किया है। और यही कारण है भाई लास्ट 24 our की रिपोर्ट देखी जाए तो उसके बीच में 15.1 मिलियन SHIba INU tokens को बर्न किया गया है 5 डिफरेंट डिफरेंट ट्रांजैक्शन के थ्रू। यानी जो बर्निंग है वो अच्छी खासी पंप करती हुई नजर आ रही है। हालांकि जो हमारी टोटल सप्लाई है वो बहुत ज़्यादा है और टोटल सप्लाई को ओवरकम करने के दो ही मेथड है, या तो बाय किए जाए या फिर बर्न किया जाए। अब जो बाइंग है वो वेहल अकाउंट सबसे ज़्यादा बाय करते हैं उसको मिलियंस में, अगर हम करें तो हम मिलियंस तो इन्वेस्टमेंट करने से रहे भी, हम तो थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं यहाँ पर, लेकिन जो व्हेल अकाउंट है वो मिलियंस में इन्वेस्टमेंट कर रही है। और दूसरी तरफ अच्छी चीज़ ये है वो होल्ड करके रख रहे हैं, सेल आउट नहीं कर रहे हैं। और दूसरा जो बी था, पहला बी था बाइंग के लिए जो व्हेल अकाउंट ऑलरेडी काम कर रही है, और दूसरा बी है बर्निंग के लिए, यानी बर्निंग लगातार चलती हुई नजर आ रही है SHIBA INU के, जो मैं बर्न रिपोर्ट आपको डेली दिखाता रहता हूँ, तो वहां पर बर्निंग आप देख रहे होंगे डेली चलती हुई नजर आ रही है, जो क्या कर रही है टोटल सप्लाई को कम करती हुई नजर आ रही है, और जिससे टोटल सप्लाई जितनी जल्दी कम होएगी उतना ज़्यादा प्राइस इंक्रीज होएगा। दूसरी तरफ जो हमारा बर्निंग का टारगेट है वो है 111 ट्रिलियन SHIBA INU tokens को बर्न करने का विद इन ए ईयर। वैसे वीकली बात करें तो वीकली 1 बिलियन तो लगभग यहाँ पर बर्न हो जाते हैं, लेकिन पिछले दो वीक से 1 बिलियन का आंकड़ा छू के नहीं पाए हैं। अब देखते हैं इस वीक में क्या कुछ रहा है, वो कल रिपोर्ट आ जाएगी यहाँ पर। अब एक बार नजर डाल लेते हैं प्राइस पे फिर से, अभी क्या कुछ प्राइस की कंडीशन यहाँ पर बनी हुई है। तो प्राइस देख सकते हैं अभी फिलहाल पे 30% पे चलता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन अभी 29.18% यानी लगभग 29% पे रह चुका है, यानी यहाँ पर अभी भी ग्रोथ देखने को मिल रही है। और दूसरी तरफ रैंक अभी बारह रैंक पे हम आ चुके थे, कल चौदह रैंक पे थे, उससे पहले हम पंद्रह रैंक पे थे, लगभग एक हफ्ते तक पंद्रह रैंक पर रहते, फिर परसों हम चौदह रैंक पे, कल भी चौदह रैंक बरकरार था और आज हम बारह की रैंक पे आ चुके हैं। अब बात करते हैं, मैंने स्टार्टिंग में बोला था भाई हो सकता है हम टॉप टेन की लिस्ट में आ जाएं, और टॉप टेन की लिस्ट में आने का मेरा यही कारण था क्योंकि जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है इसका वो लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा था, और यही कारण था भाई यहाँ पर जो ट्रेडिंग वॉल्यूम की बढ़ोतरी अगर और ज़्यादा देखने को मिली आने वाले 24 घंटे के बीच में, तो नेक्स्ट जो रिपोर्ट मिलेगी उसके बीच में हम टॉप टेन की लिस्ट में नजर आएंगे यहाँ पर। यानी जो हमने आइडिया लगाया था Shiba इथर्निटी गेम आने के बाद टॉप टेन की लिस्ट में जगह बनाने का, वहां तो ये पॉसिबल हो नहीं पाया, लेकिन ये पॉसिबल कर दिया ROBINHOOD ने, क्योंकि ROBINHOOD की टॉप फाइव गेनर की लिस्ट में हम आ चुके हैं और इसको देखते हुए भारी मात्रा में परचेजिंग स्टार्ट हो चुकी है, जो आप ट्रेडिंग वॉल्यूम से भी देख सकते हो। तो गाइस यही था इस वीडियो में, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इस तरह के अपडेटेड वीडियो यहाँ पर मैं लाता रहता हूँ। Thank you guys.